लापता यवती का मिला शव परीजिनों ने काटा हंगामा तीन दिन पूर्वला पता युवती की नहीं मिली थी लाश आक्रोशित क्रामिनों ने उन्नाव हर दोई रोड किया गया था जाम उत्तर प्रदिस के उन्नाव जन्तपत के थाना F84 के ग्राम दौलत पूर गाउं के रहने वाले एक व्यक्ति ने गाउ के ही कुछ लोगों पर अपनी मा के अपरण कर हत्या का आरूप लगाते हुए तहरिर दी जिसमें बताया था कि नौ मार्च को तीन बजे उसकी माँ घर से जानवरों का चौरा लेने खेत गई थी तबी से उसकी माँ घर वापस नहीं आई काफी खोजबीन के बाद उसे गाउ के ही एक व्यक्ति ने जानकारी दी कि उसने गाउ के एक युवक को उसकी माँ से खेत में बात करते देखा था वहीं मितिका के लड़के ने काउ के एक युवक मदन पर आरूप लगाते हुए तहरिर दी थी कि इन ही लोगों ने उसकी मा का अपहरन करके और हत्या करके कहीं फेग दिया है और पुलिस दोरा अभी तक कोई कारवाही ना किये जाने से ग्रामीनों में काफी रोश व्यापत था जिसको लेकर कल ग्रामिनों ने उन्नाव हर्दोई मार्ग जाम कर दिया और ग्रामिनों ने पुलिस पर पत्थराव भी किया जिससे मौके पर भारी पुलिस बल तैनात मौके पर पहुँचे उप जिलादी कारी वो अपर पुलिस अधिक्षक ने जल्द से जल्द खुला से के आश्वासन पर ग्रामीनों ने जाम खोला। काफी मसकत के बाद कल ते रात पकड़े गए अभियुक्त की निशान देही पर खेट से युवती करशव खोद कर परामत कर लिया गया। और पोस्ट मार्टम के लिए जीला हस्पिताल भेज दिया गया। जहाँ आज उसका पोस्ट मार्टम करशव को परीजणों के हवाले कर दिया गया और अभियुक्त को उचित धाराव में निरूदकर जेह भेज दिया गया। पेशे उन्नाव के सावान दाता सहवान मलिक की खास रिपोर्ट पेशे उन्नाव के अंतरगत कल कुछ व्यक्तियों दोरा एक महिला की बरामत्गी की मांग को लेकर हफीजा बार मारक में जाम लगाया गया था उस बार मारक को खुलवाने के क्रम में कुछ शरार्ती तर्तों के दोरा पुलिस पर पक्थर चलाए गया उप्युक्त व्यक्तियों को वीडियो ग्राफी के आधार पर चिंहित करके पहचान लिया गया है और उन पर विदिक करवाई की जा रही है यह लगवग यह नाखूनों से मतलब यहां पर गला दबाया गया है अच्छा और किसी इस दो नहीं बना गया है और नहीं नहीं हम यह हमारी रिप्वेश्टे की मतलब इंसे यह कारवाई की जाए इसे पुर्चाच की जाए जाए जाम के लिए लगाया क्यों कि मतलब हमारे पास सबूत था ठीक है सबूत भी था और गवा भी थे मतलब तब यह लोग कारवाई नहीं कर रहे थे अच्छी तरीके से और हम लोग को समय मतलब देते जा रहे थे कि एक दिन और उप जाओ आगे आगे देखते हैं पर फिर क्या हो इसके पर लाठी चार्ज है रहा हुई थे लोग नहीं माने फिर वहां पर हमने काड़ एश्डीम साब को बला दी जिए तब हम लोट जाएंगे वहां पर कोई नहीं आ रहा था तो फिर वह लोग जबर दस्ति लाठी चार्ज कर दिया फिर हम लोग भागे अब जनता तो है सर अपने बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है तो पत्राओ थड़ा बुत कर दिया फिर इन लोगों ने लाठी चार्ज कर दिया हमारा हाथ भी तोड़ दिया कितने लोगों को नुक्सान हुआ लटी चार्ज है यह लगभग 20-25 लोगों को नुक्सान कर दिया है यह लोगभग 10-25 लोगों को नुक्सान हुआ लोगे लोगों को प्राजब।